हेलो दोस्तों, connect2exam YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। मैं शिवाकांत आप लोगों को Physics पढ़ाता हूं, जो कि रेलवे के विभिन्न एग्जामों में Physics का, Physics से क्वेश्चन आता है। तो आज आप लोगों का चैप्टर साउंड चल रहा है, तो साउंड के अंतर्गत हमने पहली क्लास पहली क्लास ली है। तो पहली क्लास में हम आप लोगों को क्या बताया, एक बार आपको रिवीजन करा देते हैं। पहली क्लास में तरंग, तरंग क्या है, एक प्रकार की ऊर्जा है। तो तरंग आप लोगों को तरंग चैप्टर में पढ़ाए हैं कि तरंग एक प्रकार की ऊर्जा है जो एक यांत्रिक तरंग है। तो यांत्रिक तरंग दो प्रकार के होते हैं, अनुप्रस्थ तरंग, दूसरा आपका अनुदैर्ध्य तरंग होता है। तो जो ध्वनि है एक प्रकार का क्या है, अनुदैर्ध्य तरंग है। जो ध्वनि है एक प्रकार का अनुदैर्ध्य तरंग है। जो प्रकाश है एक प्रकार, एक प्रकार का क्या है, अनुप्रस्थ तरंग है। जिस प्रकार तरंग एक प्रकार की ऊर्जा है, उसी प्रकार ध्वनि भी एक प्रकार की क्या है, ऊर्जा है। तो जो ध्वनि है इसका संचरण ठोस, द्रव, गैस तीनों माध्यम में होता है और यह निर्वात में गमन नहीं करती है। तो ध्वनि कैसे उत्पन्न होता है, जैसे कोई वस्तु में कंपन होता है तो कंपन होने पर वस्तु में तरंग उत्पन्न होता है। तो तरंग क्या होता है, तरंग के साथ साथ उस वस्तु के चारों तरफ माध्यम होते हैं, उस माध्यम में भी जो कण होते हैं तो कण में भी गति उत्पन्न होता है। तो अनुदैर्ध्य तरंगे वे तरंगे होती हैं जब तरंग आगे की ओर चलते हैं तो माध्यम के कण जो होते हैं उसके समांतर गति करते हैं, वह आपका क्या है, अनुदैर्ध्य तरंग है। तो तरंग क्या है की खासियत, ध्वनि क्या है, अनुदैर्ध्य तरंग का प्रकार है। तो आवृत्ति के आधार पर ध्वनि को तीन भागों में बांटा गया है। तो तीन भाग कौन कौन से हैं, पहला है आपका इंफ्रासोनिक, दूसरा आपका ऑडिबल और तीसरा आपका अल्ट्रासोनिक। पहला आपका अपश्रव्य और दूसरा आपका श्रव्य, तीसरा आपका पराध्वनि। तो जो अपश्रव्य तरंगे होती हैं आवृत्ति के आधार पर वह 20 हर्ट्ज से कम होती हैं, और जो श्रव्य तरंगे होती हैं 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक होती है, और जो पराध्वनि होती है वो 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है।
तो जो आज जो मानव मनुष्य सुन सकता है वह कितनी आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है? वह 20 हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक की मानव मनुष्य जो है इस आवृत्ति के बीच वाली ध्वनि को सुन सकता है। और अगर 20 हर्ट्ज से कम हो गई तो यह मनुष्य इस ध्वनि को न, आवृत्ति की ध्वनि को नहीं सुन सकता है। और अगर बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होगी तो यह मनुष्य ध्वनि को सुन सकता है, लेकिन बहरेपन का शिकार हो सकता है। तो वह क्या होगा, बहुत समय तक इस ध्वनि को भी नहीं सुन पाएगा। तो जो इंफ्रासोनिक तरंगे होती हैं, जब कभी पृथ्वी पर कोई भूकंप या ज्वालामुखी जैसी घटना होती है तब वहां पर इंफ्रासोनिक तरंगे निकलती हैं। तो वह इंफ्रासोनिक तरंगे वहां कुत्ती कुत्ता और जो बिल्ली होती हैं वह सुन सकती हैं और मनुष्य यह सुन नहीं सकता। इसी प्रकार जो पराध्वनि तरंगे होती हैं, चमगादड़, बिल्ली, कुछ विशेष प्रकार के जानवर हैं यह सुन सकते हैं। और आपके अल्ट्रासोनिक तरंगों का बहुत उपयोग होता है। अल्ट्रासोनिक वेव का क्या होता है, पराध्वनिक तरंग का बहुत उपयोग होता है हम लोग के लाइफ में। जैसे कीटों के मारने में भी इसका उपयोग किया जाता है, वायुयान के सफाई में भी इसका उपयोग किया जाता है और सोनार में भी इसका उपयोग किया जाता है। सोनार क्या है? सोनार आपका साउंड नेविगेशन एंड रेंगिंग, मतलब जब कभी समुद्र में कोई पनडुब्बी डूब जाती है तो उसको पता लगाने के लिए सोनार तकनीक का उपयोग किया जाता है। सोनार तकनीक से अल्ट्रा ध्वनि, अल्ट्रा वेव की ध्वनि तरंगे छोड़ी जाती हैं। तो अल्ट्रा ध्वनि ध्वनि तरंगे जब छोड़ी जाती हैं तो जो पनडुब्बी डूबी हुई होती है वहां से टकरा कर वापस आएगी, तो उस आधार पर क्या होता है, उस पनडुब्बी का पता लगाया जा सकता है। और इसका मेडिकल क्षेत्र के मेडिकल के क्षेत्र में भी अल्ट्रासोनिक वेव का बहुत उपयोग किया जाता है, जैसे अल्ट्रा सोनोलॉजी और सोनोग्राफी। आप लोग नाम सुने होंगे एक अल्ट्रासाउंड होता है, तो अल्ट्रासाउंड क्या होता है? अल्ट्रासाउंड वही चीज है कि वह अल्ट्रासोनिक पराध्वनि तरंगे छोड़ी जाती हैं, तो पराध्वनि तरंगे छोड़ के अल्ट्रासाउंड किया जाता है। और इसी की कड़ी में आप लोग को हम यह भी बताए थे कि जो ध्वनि होते हैं यह चार प्रकार के गुणता के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं, यह चार प्रकार के होते हैं। पहला आपको हम बताए थे तारत्व, दूसरा आपका गुणता, तीसरा प्रबलता, चौथा तीव्रता। जो ध्वनि के कितने गुण होते हैं, चार प्रकार के गुण होते हैं। तो पहला तारत्व। तारत्व क्या होता है, पिच जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। तारत्व यह ध्वनि के पतले और मोटेपन को बताता है। कभी-कभी हम लोग के आम चाल की बोल भाषा में किसी, किसी व्यक्ति का आवाज पतला और किसी व्यक्ति का आवाज मोटा प्रतीत होता है, तो यह कैसे पत-, यह साइंटिफिक में इसे क्या बोला गया है, वह तारत्व के कारण ऐसा होता है। जो तारत्व किस पर निर्भर करता है, तारत्व आपके आवृत्ति पर निर्भर करता है। तारत्व आपके आवृत्ति पर निर्भर करता है, फ्रीक्वेंसी पर निर्भर करता है। जिस व्यक्ति का अधिक आवृत्ति होगी उसका तारत्व अधिक होगा, जिस व्यक्ति की अधिक आवृत्ति होगी उसका तारत्व अधिक होगा तो वह ध्वनि क्या होती है? पतली होती है। वह ध्वनि क्या होती है? पतली होती है। और जिस व्यक्ति की कम आवृत्ति की ध्वनि होती है उसका कम तारत्व होता है, उसकी आवाज जो होती है वह मोटी होती है। जो पतली आवाज होती है, महिलाओं को खासकर आवाज पतली मानी जाती है, तो उसमें क्या होता है? अधिक आवृत्ति की होती है। और जो पुरुषों की आवाज होती है यह मोटी मानी जाती है, क्योंकि उसमें क्या होता है? कम आवृत्ति की आवृत्ति होती है। और इसी प्रकार आगे आगे आपका अगला पॉइंट था प्रबलता, लाउडनेस। प्रबलता क्या चीज है तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, किसी किसी व्यक्ति को तेज तेज किसी किसी जो व्यक्ति होते हैं तो वो तेज और धीमी आवाज होती है। तो तेज और धीमी आवाज मतलब वो बहुत तेज बोलेंगे और वह और बहुत धीमे बोलेंगे। तो जैसे कोई व्यक्ति तेज बोल रहा है तो आप उसके पास खड़े हैं तो वह ध्वनि आपको तेज सुनाई देगी। जैसे जैसे आप दूर जाएंगे वह ध्वनि वह आपको धीरे धीरे वह कम होती चली जाएगी, तो वह धीमी धीमी सुनाई देगी। तो यह जो प्रबलता है आयाम पर निर्भर करता है। प्रबलता जो है यह आयाम पर निर्भर करता है। जब अधिक आयाम होगा तो अधिक प्रबलता होगी, तो वह ध्वनि क्या होती है? तेज होती है। जब अधिक प्रबलता होगी तो अधिक आयाम होगा तो ध्वनि क्या होगी? वह तेज होगी। और जब कम आयाम होगा, कम प्रबलता होगा तो वह ध्वनि क्या होती है? वह धीमी होती है। जैसे कोई डीजे है, डीजे के पास आप खड़े हैं, सटे हुए हैं, तो डीजे की जो आयाम है वह अधिक है। डीजे की आयाम क्या है? वह अधिक है, तो वह ध्वनि आपको तेज सुनाई देती है। जैसे आप डीजे स्रोत से दूर होते जाएंगे वह ध्वनि धीमी सुनाई देती है। तो ऐसा होता है कि वहां आयाम की क्या होती है? कमी हो जाती है। तीसरा आपका पॉइंट था तीव्रता, इंटेंसिटी। अब तीव्रता क्या होता है? तीव्रता यह मनुष्य के कान के सुग्राहिता पर निर्भर करता है। तो जैसे किसी व्यक्ति को बहुत धीमी आवाज सुनाई देती है तब भी सुन लेता है, किसी व्यक्ति को या बुजुर्ग जो व्यक्ति होता है उसे बहुत तेज बोलने पर वह आवाज को सुन पाता है। तो क्या होता है, जैसे उसकी तीव्रता में क्या होती है? कमी या कमी या बढ़ी जो कमी होती है तो ऐसा होता है। तो तीव्रता क्या होता है? ध्वनि के ऊर्जा के स्थानांतरण की दर को बताता है। एकांक समय में, एक समय में जो जो तरंग की ऊर्जा स्थानांतरण होती है वह आपकी तीव्रता होती है। तो तीव्रता बराबर वाट प्रति मीटर स्क्वायर या इसे बेल बोला जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए, एक बेल बराबर क्या होता है? दस डेसिबल। एक बेल बराबर क्या होता है? दस डेसिबल। और ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? ज्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से बनता है? डेसिबल से बनता है। और जो 45 डेसिबल ध्वनि होती है यह मनुष्य के लिए सर्वोत्तम ध्वनि मानी गई है। और 30 से 40 डेसिबल या साधारण बात बातचीत में उपयोग की जाती है। और 75 डेसिबल या हानिकारक ध्वनि है। और 85 डेसिबल या मनुष्य बहरेपन का शिकार हो सकता है। आप लोग को और चौथा बताए थे गुणता। गुणता क्या है? टिम्बर। जैसे दो ध्वनि है, दो जैसे ध्वनि है जिनकी समान तारत्व है और समान प्रबलता है तो उनमें से अंतर आप गुणता के आधार पर डिफाइन कर सकते हैं। जैसे एक हारमोनियम और या कोई दो वाद्य यंत्र हैं, जैसे तबला या हारमोनियम, उनकी तारत्व और प्रबलता क्या है, समान है तो आप गुणता के उसको सुनकर ही बता सकते हैं कि वह ध्वनि हारमोनियम की है या तबले की है। तो इन सब यह, यह थे आपके मुख्य मुख्य चैप्टर और आपके जो ध्वनि है, ध्वनि को ध्वनि किस किन बातों पर निर्भर करता है तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, ध्वनि ताप पर निर्भर करता है। अगर ताप किसी ध्वनि की ताप बढ़ाई जाएगी तो वह ध्वनि की चाल भी बढ़ जाती है। जो ध्वनि की चाल होती है, देखिए किन किन बातों पर निर्भर कर रही है। ताप बढ़ेगा तो ध्वनि की चाल बढ़ेगी। एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने पर ज़ीरो दशमलव छह एक मीटर पर सेकंड क्या होती है, चाल बढ़ बढ़ जाती है। और ध्वनि दाब पर निर्भर नहीं करता है। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ध्वनि दाब या ताप पर निर्भर करता है, ताप पर तो निर्भर करता है लेकिन दाब पर निर्भर नहीं करता। ध्वनि क्या होती है, घनत्व या प्रत्यास्थता पर भी निर्भर करता है। जैसे घनत्व आपकी अधिक होगी तो ध्वनि की चाल आपकी अधिक होगी और प्रत्यास्थता अधिक होगा तो ध्वनि की चाल भी आपकी अधिक होगी। और आपका आर्द्रता पर भी निर्भर करता है प्रकाश की चाल। कभी कभी आप लोग जब वातावरण आर्द्रता आपकी आर्द्रता वातावरण जैसे आर्द्रता ज़्यादा होगी तो वह ध्वनि की चाल वहाँ पे ज़्यादा होगी शुष्क के अपेक्षा। जो शुष्क के अपेक्षा वहाँ आर्द्रता में आपकी ध्वनि की चाल अधिक होगी। तो यह सब आप लोग को टॉपिक कल की क्लास में हुई थी। तो आगे हम आप लोगों को क्वेश्चन के माध्यम से और आगे भी आपको टॉपिक को बताने का काम करेंगे। तो आप लोग ध्वनि की चाल को एक बार समझिएगा। जो ध्वनि की नॉर्मल चाल होती है 332 मीटर पर सेकेंड होती है। ध्वनि की जो नॉर्मल नॉर्मल चाल होती है 332 मीटर पर सेकेंड होती है, या कहीं कहीं 331 भी आपको अगर दिखेगा, 332 अगर ऑप्शन में ना हो, 331 भी आपको ऑप्शन में दिख रहा है, तो आप जो ध्वनि की वायु में चाल होती है कितनी होती है, 332 मीटर प्रति सेकंड। तो 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल को कुछ निर्धारित किया गया है। तो यहाँ से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि 25 डिग्री सेल्सियस पर ठोस पदार्थ और द्रव और गैस इन इन पदार्थों में किसमें ध्वनि की चाल कितनी है। तो आप लोग जानते हैं कि जो ठोस होता है उसमें ध्वनि की चाल अधिक होती है, उसके बाद द्रव में ठोस से कम होती है और गैस में क्या होती है, गैस में ठोस से द्रव से और कम होती है। तो ठोस में क्या होता है, घनत्व अधिक होता है तो वहाँ घनत्व पास पास सटे होते हैं, इसलिए वहाँ ध्वनि की चाल क्या होती है, अधिक होती है। तो जो एल्युमिनियम होता है, एल्युमिनियम आपकी ध्वनि की चाल क्या होती है, अधिक होती है। जो एल्युमिनियम होता है, एल्युमिनियम में आपके ध्वनि की चाल कितनी होती है, एल्युमिनियम में आपके ध्वनि की चाल चौसठ सौ बीस होती है। जो एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम में आपके ध्वनि की चाल कितनी होती है, चौसठ सौ बीस मीटर पर सेकेंड। चौसठ सौ मीटर पर सेकेंड एल्युमिनियम में आपकी ध्वनि की चाल होती है। और वहीं बात की जाए निकेल में ध्वनि की चाल तो साठ चालीस प्रति मीटर पर सेकेंड होती है। पहला आपके एल्युमिनियम में ध्वनि की चाल चौसठ और बीस मीटर पर सेकेंड होती है और निकेल में ध्वनि की चाल साठ और चालीस मीटर पर सेकेंड होती है। और वहीं बात की जाए स्टील में ध्वनि की चाल तो स्टील में ध्वनि की चाल पाँच हजार नौ सौ साठ मीटर पर सेकेंड होती है। स्टील में ध्वनि की चाल पाँच हजार नौ सौ साठ होती है। और वहीं बात की जाए लोहा में ध्वनि की चाल, लोहा में ध्वनि की चाल पाँच हजार नौ सौ पचास होती है। लोहा में ध्वनि की चाल पाँच हजार नौ सौ पचास होती है। और पीतल में ध्वनि की चाल सैतालीस सौ होती है। पीतल में ध्वनि की चाल सैतालीस सौ होती है। और कांच में ध्वनि की चाल उनतालीस सौ अस्सी मीटर पर सेकेंड होती है। तो आप लोग को कभी-कभी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि एल्युमिनियम में ध्वनि की चाल चौसठ सौ बीस मीटर पर सेकेंड और आपके निकेल में ध्वनि की चाल साठ सौ चालीस मीटर पर सेकेंड और आपके स्टील में ध्वनि की चाल उनसठ सौ साठ मीटर पर सेकेंड, लोहा में ध्वनि की चाल उनसठ सौ पचास मीटर पर सेकेंड और पीतल में ध्वनि की चाल आपके सैंतालीस सौ मीटर पर सेकेंड और आपके कांच में ध्वनि की चाल उनतालीस सौ अस्सी मीटर पर सेकेंड। तो यह थे कुछ मुख्य ठोस में ध्वनि की चाल। उसी प्रकार द्रव में भी जल की ध्वनि की चाल पूछ लिया जाता है। जो समुद्र होता है, समुद्र में ध्वनि की चाल पंद्रह सौ इकतीस होती है। पंद्रह सौ इकतीस मीटर पर सेकंड किसमें होती है? समुद्र में ध्वनि की चाल होती है। और वहीं बात की जाए आसुत जल की, एक नॉर्मल जल की, तो उसमें ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठानवे होती है। अगर नॉर्मल जल की बात की जाए तो उसमें ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठानवे होती है और समुद्र में ध्वनि की चाल कितनी होती है? पंद्रह सौ इकतीस। यह किस पर निर्भर कर रहा है? पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चालें। और वहीं बात की जाए इथेनॉल में, इथेनॉल में आपके बारह सौ सात होती है और मिथेनॉल में ग्यारह, ग्यारह सौ तीन होती है। तो आपका समुद्र के जल में पंद्रह सौ इकतीस ध्वनि की चाल और नॉर्मल जल आसुत जल में ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठानवे और इथेनॉल में बारह सौ सात और मिथेनॉल में ग्यारह सौ तीन होती हैं। यह मुख्य कुछ द्रव, द्रव में जो ध्वनि की चालें हैं। और कुछ गैस में ध्वनि की चाल आप लोग याद कर लीजिए, जैसे हाइड्रोजन में कितनी होती है? बारह सौ चौरासी होती है और हीलियम में नौ सौ पैंसठ होती है। हीलियम में कितनी होती है? नौ सौ पैंसठ और वायु में तीन सौ छियालीस, वायु में तीन सौ छियालीस होती है और ऑक्सीजन में तीन सौ सोलह होती है और सल्फर डाइऑक्साइड में दो सौ तेरह होती है। तो यहाँ देखिए, यहाँ जो ध्वनि की चालें बात की जा रही है पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर बात की जा रही है। अगर आप जीरो डिग्री सेल्सियस पर इन सब ध्वनि की चाल को देखेंगे तो यह क्या होंगी, तो वो इससे कम होगी। जैसे जैसे डिग्री तापमान बढ़ता है ध्वनि की चाल भी बढ़ती जाती है। तो आप लोग जानते हैं ध्वनि की चाल 25 डिग्री सेल्सियस मानक रखा गया है कि इन सब की चालें कितनी हैं। तो एल्युमिनियम में ध्वनि की चाल चौसठ सौ बीस मीटर पर सेकंड, निकल में ध्वनि की चाल चौसठ सौ चालीस साठ चालीस मीटर पर सेकंड, स्टील में ध्वनि की चाल उनसठ सौ साठ मीटर पर सेकंड और लोहा में ध्वनि की चाल उनसठ सौ पचास मीटर पर सेकंड, पीतल में ध्वनि की चाल सैतालीस सौ मीटर पर सेकंड, कांच में कांच में ध्वनि की चाल उनतालीस सौ अस्सी मीटर पर सेकंड। और वहीं बात की जाए समुद्र में ध्वनि की चाल कितनी होगी, पंद्रह सौ इकतीस मीटर पर सेकंड और नॉर्मल जल आसुत जल में आसुत जल में ध्वनि की चाल चौदह चौदह सौ अट्ठानवे मीटर पर सेकंड, इथेनॉल में ध्वनि की चाल बारह सौ सात मीटर पर सेकंड और मिथेनॉल में ध्वनि की चाल ग्यारह सौ तीन मीटर पर सेकंड। और कुछ गैस में आपकी बात की जाए जैसे हाइड्रोजन में कितनी होगी ध्वनि की चाल बारह सौ चौरासी मीटर पर सेकंड, हीलियम में नौ सौ नौ सौ पैंसठ मीटर पर सेकंड और वायु में तीन सौ छियालीस। अगर पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर बात की जाए तो ध्वनि की चाल कितनी होगी, तीन सौ छियालीस मीटर पर सेकंड होगी और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल कितनी होगी, तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकंड होगी। और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन की ध्वनि की चाल तीन सौ सोलह मीटर पर सेकंड और सल्फर डाई में ध्वनि की चाल दो सौ तेरह मीटर पर सेकंड। तो यह थे कुछ मुख्य ध्वनि की चालें ठोस द्रव गैस में। तो चलिए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन को हम शुरुआत करते हैं, क्वेश्चन को माध्यम को हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो आप लोगों को क्वेश्चन करना जरूरी है। जब क्वेश्चन आप लोग करेंगे तो वहां पे पता चलेगी तैयारी कितनी हुई है। जब आप क्वेश्चन नहीं करेंगे तो तैयारी का आप लोग अपना अंदाजा नहीं लगा सकते हैं और एग्जाम में स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति भी है और आवर्तकाल टी है तो बीच में संबंध क्या है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो आवृत्ति होती है भी वह आवर्तकाल टी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो कैसे होती है, तो आवृत्ति बराबर भी बराबर प्रोपोर्शनल वन अपान टी, मतलब भी बराबर वन अपान टी होती है। भी बराबर क्या होता है, वन अपान टी, भी बराबर वन अपान टी। तो आवृत्ति क्या है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, तो v बराबर क्या होगी, वन अपान टी होगी। V बराबर आवृत्ति बराबर वन अपान आवर्तकाल। तो v बराबर वन अपान आवर्तकाल देखिए कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, वो आपका ऑप्शन सही होगा। तो या n बराबर इसको आवृत्ति v या इसे n से भी डिनोट करते हैं। तो ऑप्शन देखिए n है, इसे आप n बना लीजिए, v को यहाँ आप n बना लीजिए, यहाँ कुछ गलत दिया गया है। तो n बराबर के v आपका चाल को बताता है, v आपके चाल को बताता है, n आपकी आवृत्ति होती है, n बराबर क्या होगी, वन अपान टी होगा। तो वन अपान टी देखिए कहाँ पे दिख रहा है, तो ऑप्शन ए में, बी में, सी में, डी में, आपके ऑप्शन सी में दिख रहा है n बराबर वन अपान टी, एन बराबर वन अपान टी। तो एक कंपन को, एक डोलन को, एक स, एक कंपन को कितना उसको और कितना उसमें कंपन को कितने समय में वह कंपन कर रही है, तो वह कितना आवर्त काल क्या होगा, वह आपका एन आवृत्ति होगी। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आपके दूसरा क्वेश्चन। इस फार्मूले को आपको याद हो जाना चाहिए, यह फार्मूला को आपको याद हो जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंगे डाट डाट में यात्रा नहीं कर सकती हैं। तो ध्वनि तरंगे कैसी होती हैं, ध्वनि तरंगे आप यांत्रिक तरंगे होती हैं। यांत्रिक तरंगे ठोस द्रव और गैस में केवल कम चलती हैं। तो ध्वनि तरंगे कैसी तरंगे होती हैं, यांत्रिक तरंगे होती हैं और यांत्रिक तरंगे क्या होती हैं, इन्हें माध्यम की आवश्यकता होती है। तो आपके माध्यम कौन कौन से होंगे? माध्यम आपके ठोस, द्रव, गैस। ठोस, द्रव और गैस। ठोस, द्रव, गैस या क्या है? माध्यम है। तो ठोस कैसी वस्तु होती है? स्टील एक प्रकार का क्या है? ठोस वस्तु है। और द्रव एक पानी अगर बात की जाए, पानी आपकी एक द्रव वस्तु है। वहीं बात की जाए गैस की तो वायु आपका क्या है? एक गैस है। तो इन सब में क्या होती है? ध्वनि क्या, ध्वनि गमन करती हैं। तो ध्वनि किसमें गमन यात्रा नहीं कर सकती हैं? तो आपके ऑप्शन सी में देखिए दिख रहा है, ऑप्शन सी निर्वात में ध्वनि यात्रा नहीं कर सकती है। आपके देखिए ntpc के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? ध्वनि तरंगे डाट डाट तरंगे हैं। तो देखिए तरंग, तरंग आप लोग को बताए थे, तरंग कितने प्रकार के होते हैं। तरंग आप लोगों को दो प्रकार के होते हैं, एक एक यांत्रिक तरंगे और दूसरा आपका विद्युत चुम्बकीय तरंगे। तरंग कितने प्रकार के होते हैं? तरंग दो प्रकार के होते हैं, एक यांत्रिक तरंगे मतलब मैकेनिकल वेव आपका हो, दूसरा आपका विद्युत इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक वेव होते हैं, विद्युत चुम्बकीय तरंगे होती हैं। तो जो यांत्रिक तरंगे होती हैं यह दो प्रकार की होती हैं, एक अनुप्रस्थ तरंगे थी, दूसरा आपका अनुदैर्ध्य तरंग था। दूसरा आपका क्या था? अनुदैर्ध्य तरंग का था। तो जो ध्वनि होती है यह किसका भाग अनुदैर्ध्य तरंग होती है? जो ध्वनि होती है वह किस प्रकार की तरंग ध्वनि होती है? वह आपकी अनुदैर्ध्य तरंग होती है। तो कौन सा इसमें असत्य है? तो ध्वनि के मामले में अगर पूछा जाए तो ध्वनि कैसी तरंगे होती हैं? यांत्रिक तरंगे होती हैं, उसके बाद अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, और इसके बाद आपके दाब भी होते, लेकिन सी इसका ऑप्शन कौन सा इसका ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन इसका विद्युत चुम्बकीय तरंगे नहीं होती, मतलब यह आपका ऑप्शन सी असत्य है। ध्वनि यांत्रिक भी है, अनुदैर्ध्य भी है, दाब इसका कौन सा असत्य है? विद्युत चुम्बकीय, इसका ऑप्शन के हिसाब से इसका सी ऑप्शन सही है। यह भी देखिए आपके ntpc के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अब अगला क्वेश्चन आप लोग ध्यान दीजिएगा, यह देखिए ग्रुप डी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि की तरंगों की विशेषता नहीं है? कि ध्वनि की तरंगे में क्या क्या विशेषता नहीं है? आयाम है ऑप्शन ए में, ऑप्शन बी में समय अवधि या आवृत्ति, ऑप्शन सी में गति, ऑप्शन डी में घनत्व। तो ध्वनि की जो विशेषता नहीं है, तो ध्वनि की विशेषता आप लोग ध्यान दीजिएगा, आयाम, आवृत्ति या आवर्तकाल और तरंग यहाँ गति क्या है? तरंग गति है। यहाँ तरंग गति क्या है? तरंग गति है। तो यह क्या है? यह ध्वनि की क्या यह सब विशेषता है। ध्वनि की क्या है? यह सब विशेषता है। ध्वनि के साथ साथ यह तरंग की भी विशेषता है। और ध्वनि क्या है? एक प्रकार का तरंग है। तो जो इसमें देखिए ऑप्शन डी आपका अलग दिख रहा है, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन डी सही होगा। तो तरंग, ध्वनि तरंग की विशेषता घनत्व इसकी विशेषता नहीं है। आयाम, आवृत्ति, आवर्तकाल, तरंग गति इसकी विशेषता है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, ध्वनि तरंगे डॉट डॉट तरंगे होती हैं। तो ध्वनि तरंगे होती हैं वह कैसी तरंगे होती हैं, आप लोग को कितनी बार बता दिए हैं। ध्वनि तरंगे आप लोग को याद होना हो जाना चाहिए, यांत्रिक तरंगे होती हैं। ध्वनि तरंगे कैसी तरंगे होती हैं? यांत्रिक तरंगे होती हैं। और यांत्रिक तरंगे दो प्रकार की होती हैं। तो जो यांत्रिक तरंगे में आपका अनुदैर्ध्य तरंग होती है। तो ध्वनि कौन सा तरंग होता है? आपका अनुदैर्ध्य तरंग होता है। तो अनुदैर्ध्य तरंग वे तरंगे होती हैं जब तरंग के तरंग के कण आगे की तरफ, तरंग की गति आगे की तरफ होती है तो उसको उसके माध्यम के कण क्या होते हैं, उसके समांतर गति करते हैं तरंग के, तो वहां आपका कौन सा तरंग होता है? अनुदैर्ध्य तरंग होता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन डी सही है। अब अगला दोस्तों क्वेश्चन देखिएगा, ध्वनि तरंग का आयाम किस पर निर्भर करता है? ध्वनि तरंग का आयाम किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन ए में वस्तु का ताप, ऑप्शन बी में वस्तु की सामग्री, ऑप्शन सी में वस्तु की गुणवत्ता, ऑप्शन डी में वस्तु को कंपन कराने के लिए प्रयुक्त बल। तो ध्वनि का जो आयाम होता है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो ध्वनि का आयाम होता है आपको किस पर निर्भर करता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसमें आपका ऑप्शन डी सही होगा, वस्तु को कंपन कराने के लिए प्रयुक्त बल। तो जो ध्वनि होती है, ध्वनि का जो आयाम होता है, जैसे कोई कोई ध्वनि तरंग कर, कोई ध्वनि चल रही है, तो ध्वनि आप लोग जानते हैं, तो जो आयाम होता है, जैसे यहाँ मान लेते हैं एक श्रृंग होता है और यहाँ पे गर्त, नीचे आपका गर्त होता है। तो जो यहाँ से जो श्रृंग जो तरंग के कणों से कितना ऊपर जो माध्यम के कण जो है, ये आपके ये माध्यम के कण देखिए ऊपर नीचे लंबवत गति कर रहे हैं और तरंग आपकी सीधे जा रही है। तो माध्यम के कण और जो दो तरंग के कितना ऊपर आपका कितना मतलब बढ़ रहे हैं, तो यह आपका आयाम होता है। तो आयाम किस पर निर्भर करता है? वस्तु को कंपन कराने के लिए प्रयुक्त बल पर निर्भर होता है। यह आपका क्या है, यहाँ जो यह आपका क्या है, आयाम है। यह आपका क्या है, आयाम। तो आप लोग आयाम से बात याद हो, हो जानी चाहिए। जो ध्वनि की प्रबलता होती है वह आयाम पर निर्भर करता है। जो ध्वनि की प्रबलता होती है वह आयाम पर निर्भर करता है। अधिक आयाम होगी तो ध्वनि अधिक प्रबल होगा, जब अधिक प्रबल होगा तो वहां पे ध्वनि कैसी होती है, ध्वनि तेज होती है। वहां पे ध्वनि कैसी होती है, ध्वनि तेज होती है। और जब आयाम क्या होता है, आयाम कम होता है तो प्रबलता क्या होती है, वह ध्वनि की कम होती है। जब कम होती है तो वहां पे ध्वनि क्या होती है, धीमी होती है। वहां पे ध्वनि क्या होती है, धीमी होती है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में आप लोग ध्यान दीजिएगा, किस भौतिक वैज्ञानिक के सम्मान में ध्वनि की आवृत्ति के एसआई मात्रक को नाम दिया गया है। मतलब जो ध्वनि की ध्वनि की जो आवृत्ति की एसआई नाम है वह हर्ट्ज है। वह क्या है? हर्ट्ज। अगर क्वेश्चन पूछा जाए ध्वनि की एसआई इकाई है क्या है, वह आपका हर्ट्ज है, वह किस नाम के वैज्ञानिक पर रखा गया है, तो और जिस वैज्ञानिक के नाम में हर्ट्ज शब्द जुड़ा है तो वह आपका आंसर से ऑप्शन में आंसर सही होगा। आप देखिए कौन से वैज्ञानिक के नाम में हर्ट्ज शब्द जुड़ा है, हेनरिक रुडोल्फ, रुडोल्फ हर्ट्ज नामक वैज्ञानिक के सब नाम में हर्ट्ज शब्द जुड़ा है, तो यह आपका ऑप्शन बी भी। ऐसे आप लोग ऐसे बिना अगर आपको याद भी नहीं है तब भी आप लोग हर्ट्ज शब्द को देखकर भी आप लोग के यहाँ ध्वनि की जो आवृत्ति होती है वह हर्ट्ज में नापी जाती है। वह किस वैज्ञानिक के नाम पर पड़ा है? हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज के नाम पर पड़ा है। ऑप्शन बी इसका सही है। यह भी क्वेश्चन ntpc के एग्जाम में यह पूछा गया है। अब चलिए दोस्तों चलते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, निम्न में से कौन सा माध्यम के घनत्व में किसी ध्वनि के तरंग के एक संपूर्ण दो-, दोलन में लगने वाला समय। तो जो किसी घनत्व माध्यम या घनत्व में किसी ध्वनि के एक संपूर्ण दोलन में लगने वाला समय आपका क्या होता है? आवर्त काल होता है। जो एक संपूर्ण दोलन में कितना आपका लगने वाला जो समय है, समय के बारे में पूछा जा रहा है, समय आपका क्या होगा? आवर्त काल, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही होगा। जैसे कोई ध्वनि क्या हो रही, कंपन हो रही है, तो ध्वनि कंपन होती है तो मान लेते हैं इस फिगर के माध्यम से समझिए, तो यहाँ से ध्वनि यहाँ तक एक बार में कंपन हो गई, तो जैसे यहाँ पे क्या पूरा यहाँ पे आवर्त काल, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ से यहाँ जाने में कितना समय लग रहा है, या आपके आवर्त काल को बता रहा है, किसको बता रहा है? आवर्त काल को बता रहा है। और तरंग तरंग दैर्ध्य क्या होती है? जो दो श्रृंगों या दो गर्तों के बीच की दूरी को तरंग तरंग दैर्ध्य करते हैं। आवृत्ति आप लोग जानते हैं, कोई अगर वस्तु कंपन न कर रही है, कंपन में लगने वाले समय, उसके एकांक समय को क्या कहते हैं? आवृत्ति कहते हैं। और आयाम क्या है? आयाम का मतलब आप लोग यह समझिए कि ध्वनि कितना वह विच्छेद हो रहा है, कितना वह ध्वनि मतलब तेजी से बढ़ रहा है, आयाम होता है। आयाम किस पर निर्भर करता है? ध्वनि की प्रबलता पर, मतलब तेज और धीमी। जैसे आप डीजे के पास खड़े हैं तो डीजे के पास खड़े हैं तो वहां आयाम अधिक है, डीजे से दूर जाएंगे तो वहां आपका आयाम क्या होता है? कम होता है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगला क्वेश्चन को समझिए। तो अगला क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है, ध्वनि में संचरण कर सकती है डाट डाट, मतलब ध्वनि किसमें संचरण कर सकती है पूछा जा रहा है। तो आप लोग को दिमाग में बैठ जाना चाहिए, ध्वनि को संचरण करने के लिए माध्यम की आवश्यकता होगी। और माध्यम कौन कौन से होते हैं? ठोस द्रव गैस। माध्यम कौन कौन से होते हैं? ठोस द्रव गैस। तो आपका यहाँ देखिए ठोस भी ऑप्शन में है और गैस भी है और द्रव में भी है, और एक ऑप्शन ऐसा है जो सभी को बता रहा है, सभी विकल्प सही है। इसमें आपका ऑप्शन ए सही होगा कि इसमें जो ध्वनि किसमें संचरण कर सकती है, सभी विकल्पों में यह संचरण कर सकती है। यह भी आपके ग्रुप डी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है।
अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा रहा है, ध्वनि गमन नहीं कर सकती है। ध्वनि किसमें गमन नहीं कर सकती है? द्रव में नहीं गमन कर सकती, कि ठोस में न गमन नहीं कर सकती, कि हवा में गमन नहीं कर सकती, कि निर्वात में गमन नहीं कर सकती। तो पिछले ही क्वेश्चन में हम आपको बताएँ ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम में आवश्यकता होती है, माध्यम आपका ठोस द्रव गैस होता है और निर्वात में अगर गमन ध्वनि क्या होती है, गमन नहीं कर सकती है। अगर यही बात की जाए प्रकाश की, प्रकाश में आप आपका निर्वात में भी गमन कर सकता है और जब वह निर्वात में गमन कर सकती है तो वह अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, न नर्म और छिद्र युक्त सतहों का उपयोग करके शोर को अवशोषित करने के लिए किस तक के लिए तकनीक का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए में ध्वनिक सुरक्षा, ऑप्शन बी में श्रव्य सुरक्षा, ऑप्शन सी में अपवर्तन, ऑप्शन डी में अवशोषण। तो वहाँ कौन सी तकनीक का प्रयोग किया जाता है? वहाँ आपका तकनीक होता है ध्वनिक सुरक्षा। तो ध्वनिक सुरक्षा के लिए जैसे ध्वनि की क्या, जैसे नर्म और छिद्र, जैसे छिद्र युक्त है तो छिद्र युक्त से ध्वनि क्या आप लोग बोल रहे हैं तो ध्वनि क्या बाहर जाएगी, तो उसको क्या अवशोषित कर, शोर को अवशोषित करने के लिए ध्वनिक सुरक्षा वहां पे की जाती है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या पूछा जा रहा है, ध्वनि डॉट डॉट के कारण उत्पन्न होता है। ध्वनि किसके कारण उत्पन्न होता है, मतलब ध्वनि किसके कारण उत्पन्न होता है? ध्वनि उत्पन्न करने के लिए पहले आपको तरंग उत्पन्न करना पड़ेगा और तरंग उत्पन्न करने के लिए पहले आपको विक्षोभ उत्पन्न करना पड़ेगा, मतलब कंपन उत्पन्न उत्पन्न करना पड़ेगा। जब कंपन कंपन क्या होती है, उत्पन्न होती है, तो कंपन से तरंगे निकलती हैं और तरंग के माध्यम से क्या होता है, ध्वनि निकलती है। और ध्वनि क्या होती है, हमारे कानों को एक, हमारे कानों को क्या करती है कि वह तरंग के माध्यम से सुनने को क्या करती है, हमारे मस्तिष्क उसको सुनता है। चलिए दोस्तों इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, इसका ऑप्शन बी सही होगा। तो इसका ऑप्शन ध्वनि किसके कारण उत्पन्न होती है, कंपन के कारण उत्पन्न होती है। यह आपके आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित की भिन्नता के कारण संपीड़न और विरलीकरण उत्पन्न होते हैं। जब संपीड़न और विरलीकरण की बात आ जाए तो आपको दिमाग में बैठ जाना चाहिए कि यह अनुदैर्ध्य, यहाँ यह कहाँ पे होती है संपीड़न और विरलीकरण, वह अनुदैर्ध्य तरंगों में होती हैं। और अनुदैर्ध्य तरंगे क्या होती हैं, अनुदैर्ध्य तरंगे एक यांत्रिक तरंगे होती हैं और जो ध्वनि क्या होता है, एक अनुदैर्ध्य तरंग है। तो इसमें देखिए ऑप्शन में क्या पूछा, मतलब यह कब उत्पन्न होती हैं, ऑप्शन ए में किरण का अपवर्तन, ऑप्शन बी में तापमान में अंतर, ऑप्शन सी में हवा का दबाव, ऑप्शन डी में चुंबकीय का अंतर। तो जो अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, ध्वनि कैसी तरंगे हैं, अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। तो जो तरंगे होती हैं, एक हवा का जब जहां दबाव कम या अधिक होगा तो वहां पे संपीड़न और विरलन, विरलीकरण होगा। जहाँ कहाँ, जहाँ हवा का दबाव, एयर का क्या, हवा का दबाव, हवा का दबाव। अब हवा का दबाव जहाँ पे उच्च होगा, हवा का दबाव जहाँ पे उच्च होगा वहां पे संपीड़न होगा। हवा का दबाव जहाँ पे उच्च होगा, यहाँ पे हवा का दबाव उच्च है, यहाँ पे हवा का दबाव, हवा का दबाव यहाँ पे उच्च दबाव है, तो वहां पे क्या होगा, यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है, वह आपका संपीड़न होता है। और जब हवा का दबाव क्या होता है, निम्न होता है, जब हवा का दबाव निम्न या कम होता है तो वहां पे क्या होता है, तो वहां पे आपका विरलीकरण होता है। तो हवा का दबाव, इसका ऑप्शन सी सही होगा। यह भी आपके आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? ऑप्शन ए में रिक्टर स्केल से, ऑप्शन सी से टेस्ला से, ऑप्शन सी से डेसिबल, ऑप्शन डी से हर्ट्ज। तो ध्वनि की तीव्रता होती है, ध्वनि की तीव्रता इंटेंसिटी किसमें नापी जाती है? डेसिबल में नापी जाती है। जो ध्वनि की तीव्रता होती है वह किसमें नापी जाती है? डेसिबल में नापी जाती है, इसलिए इसका ऑप्शन सी सही होगा। और ध्वनि कितना डेसिबल तक ध्वनि को सुन सकता है? ध्वनि आपके डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्धारित किया गया है 45 डेसिबल को ध्वनि को एक सर्वोत्तम ध्वनि मानी गई है। 45 डेसिबल एक मनुष्य के लिए सर्वोत्तम ध्वनि मानी गई है। तो यह इतना डेसिबल तक ध्वनि को सुनेगा तो यह उसका मतलब कि वह सुनने, सुनने योग्य एक माना गया है। और 30 से 40 डेसिबल आपका एक साधारण बात, बातचीत में उपयोग किया जाता है। और 75 डेसिबल आपका क्या होता है, एक हानि, हानिकारक या, या हाँ, हानिकारक होती है तीव्रता, जो 75 डेसिबल की ध्वनि होती है यह हानिकारक है। और वहीं बात की जाए 85 डेसिबल, 85 डेसिबल तक होते होते जो यह जब आप इस, इस इतने तीव्रता की ध्वनि को सुन, सुन, सुनेंगे तो आपकी कान क्या होगी, वह बहरेपन की शिकार हो जाएगी। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, आम चाल की भाषा में 30 से 40 डेसिबल का होता है। तो ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है, डेसिबल में नापी, मापी जाती है। तो अगर ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या है, ऐसे भी बोल सकते हैं डेसिबल होता है। और डेसिबल को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एक, एक बेल बराबर क्या होता है, एक बेल बराबर 10 डेसिबल होता है, एक बेल बराबर 10 डेसिबल होता है। और तीव्रता का एक फार्मूला होता है, ऊर्जा के स्थानांतरण की दर को बताता है, मतलब तरंग के ऊर्जा, जब तरंग के उत्पन्न ऊर्जा होती है उसके स्थानांतरण की दर को बताता है। एकांक समय में, एकांक क्षेत्रफल में एक, एक समय में जो तरंग की ऊर्जा स्थानांतरण होती है वह आपकी तीव्रता होती है, तीव्रता बराबर वाट प्रति मीटर स्क्वायर। और जो तीव्रता होती है यह मनुष्य के कानों के सुग्राहिता पर निर्भर होता है। कोई कोई अगर व्यक्ति होता है वह कम तीव्रता की आवाज सुनता है और कोई कोई व्यक्ति क्या होता है वह बहुत अधिक तीव्रता की आवाज को सुन पाता है। जैसे एक बुजुर्ग बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं, उनको आवाज बहुत ऊंची बोलनी पड़ती है, तभी आप वह, वह, वह व्यक्ति आवाज को सुन सकता है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, ध्वनि, ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने की इकाई है। तो जो, जो ध्वनि तरंग की आवृत्ति बात की जाए, आवृत्ति में आपका याद हो जाना चाहिए हर्ज। तो हर्ज से किसकी नापी जाती है? आवृत्ति से नापी जाती है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन बी सही होगा। और आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो मनुष्य का जो ध्वनि होता है वह वह कितने हर्ज तक सुनता है? वह 20 हर्ज से लेके 20 हर्ज से लेके बीस हजार बीस हजार हर्ज तक के ध्वनि को सुन पाता है। जो मनुष्य है वह कितने हर्ज तक को, हर्ज तक की ध्वनि को सुन सकता है? 20 हर्ज से बीस हजार हर्ज से अधिक। अगर बीस हजार हर्ज से कम, मतलब 20 हर्ज से अधिक और बीस हजार हर्ज से कम, अगर 20 हर्ज से कम ध्वनि होगी वह इंफ्रासोनिक तरंगे होती हैं। तो अगर बीस हजार हर्ज से अधिक होगी तो वह पराध्वनि तरंगे होती हैं, वह अल्ट्रा अल्ट्रा वेव भी उसे बोलते हैं। और जो 20 हर्ज से कम होती है उसे इंफ्रावेव तरंगे बोलते हैं। यह भी आपके आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण क्या होते हैं? जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण में क्या होगा? आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन में क्या दिया गया है। ऑप्शन ए में तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं, ऑप्शन बी में कंपन नहीं करते, ऑप्शन सी में कंपन करते हैं लेकिन किसी निश्चित दिशा में नहीं, ऑप्शन डी में तरंग प्रसार की दिशा में लंबवत कंपन करते हैं। तो पहले आप लोग को याद हो जाना चाहिए कि ध्वनि एक प्रकार का कैसी तरंगे होती है, अनुदैर्ध्य तरंग होती है। कैसी तरंगे होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। अनुदैर्ध्य तरंगे की खासियत क्या होती है? जब ध्वनि की तरंगे चलती हैं, मान लेते हैं ध्वनि की तरंगे चल रही हैं, आगे की ओर बढ़ रही हैं, तो जो माध्यम के कण होते हैं वह क्या होते हैं, इसके समांतर गति करते हैं। तो कभी-कभी यह पास होते हैं, कभी-कभी यह क्या होते हैं, दूर होते हैं। जो माध्यम के कण होते हैं यह कभी-कभी पास होते हैं और कभी-कभी यह दूर होते हैं। जब पास होते हैं तो वहाँ हवा का दबाव उच्च होता है, हवा का दबाव उच्च होता है तो यहाँ संपीड़न की प्राप्ति होती है, वहाँ वहाँ आपका क्या होता है, संपीड़न होता है। जहाँ हवा का दबाव निम्न होता है वहाँ विरलन होता है या विरलीकरण भी उसे बोलते हैं। और देखिए जो तरंग के प्रसार की दिशा के कंपन दिशा दिशा के कंपन करते हैं, तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं, मतलब तरंग के दिशा में क्या होते हैं, माध्यम के कण कंपन करते हैं या समांतर कंपन करते हैं, तो यह आपका ऑप्शन ए सही होगा। तो अनु यह अनुदैर्ध्य की शब्द की मतलब अनुदैर्ध्य के बारे में क्वेश्चन को बताया गया है। यह देखिए आपके आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग दोस्तों, निम्नलिखित पर ध्वनि तरंगे भ्रमण करती हैं। ध्वनि तरंगे मतलब निम्नलिखित में से ऑप्शन में देखिए, विभिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न गति करती हैं, विभिन्न माध्यमों में एक ही गति करती हैं, लकड़ी में 10 मीटर पर सेकंड गति करती हैं और एक ही माध्यम में भिन्न गति करती हैं। तो आप लोग को दिमाग में बैठ जाना चाहिए जो ध्वनि होती है, ध्वनि कितने माध्यम पर निर्भर करता है। ध्वनि आपके तीन माध्यम होते हैं, ठोस, द्रव, गैस। और ध्वनि की चाल क्या होती है, ठोस में सबसे अधिक होती है और द्रव में उससे कम होती है और गैस में क्या होती है, द्रव से भी कम होती है। तो यहाँ पे हमें यह पता चल रहा है कि ध्वनि अगर माध्यम भिन्न भिन्न है तो ध्वनि की चाल क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। अब विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल क्या होती है, इसकी गति क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग दोस्तों, ध्वनि उत्पन्न होती है, ध्वनि उत्पन्न कहाँ पर होती है? ऑप्शन ए में किसी पिंड में दोलन होने पर, ऑप्शन बी में किसी से बात करने पर, ऑप्शन सी में किसी वस्तु को गतिशील होने पर, ऑप्शन डी में वस्तुओं में कंपन होने पर। जो ध्वनि उत्पन्न होती है वह वस्तुओं का कंपन होगी तभी वहां पे ध्वनि उत्पन्न होगी। जब कंपन होगा तो उसमें तरंग होगी, तरंग क्या होती है उस वेव के माध्यम से हम वह ध्वनि हम लोग को वो सुनाई देती है, इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन डी सही होगा। अगला दोस्तों क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंगों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मतलब इस ऑप्शन में कौन सा ध्वनि तरंगों के बारे में गलत बताया गया है, वही हमें आंसर करना है। तो ध्वनि वे 350, 330 से 350 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से गति करती हैं। ये मैकेनिकल तरंगें होती हैं, इन्हें यात्रा करने के लिए किसी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ये लंबी दूरी तक यात्रा नहीं कर सकती हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही नहीं होगा? ऑप्शन सी इसमें आपका सही नहीं होगा। तो ऑप्शन सी में यह बताया गया है कि यात्रा करने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, ऐसा कोई बात नहीं है। ध्वनि को यात्रा करने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता पड़ती है, तो आपका कौन सा माध्यम होता है? ठोस द्रव गैस। तो आज हम आपकी क्लास को क्वेश्चन के माध्यम से बता रहे हैं, तो यहीं पे आपका क्लास आपका हम खत्म करते हैं। अभी और क्वेश्चन है और, और अगली क्लास में आप लोगों को हम और क्वेश्चन के क्वेश्चन के हिसाब से अलग-अलग टॉपिक मतलब क्या शब्द है उन सबको बताने का काम करेंगे। तो हमारे इस चैनल पर अगर आप लोग दोस्तों नए लोग हो तो प्लीज सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए और हमारे connect2exam से कनेक्ट होइए। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक अगली क्लास में एक नए जोश के साथ। जय हिंद।